भारत की स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी की निधन से देशपर में शोक की लहर दोड़ पड़ी है राश्टेपती प्रधान मंतली नेता राजनेता से लेकर बॉलबूर्ट इंडस्टी की सितारों के स्थास साथ विदेशों में भी देखने को मिल रहा है कि लता मंगेशकर जी को याद करती हुए नसर आ रही हैं तमाम हस्तियां इसी दोरान देखा जाए तो कई राज खुल रहे हैं लता मंगेशकर जी की गुजर जानी की पाद परिवार की हालत कितनी दर्धरी हो सकती है यह हम सभी समझते है बात करेंगे यहां पर इस रिपोर्ट के जरिये आज हम लता मंगेशकर जी की भाई हिर्देनात मंगेशकर जी के पारे में नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी चैनल नेक्स्ट नाइन न्यूज में मैं आपकी होस्ट प्रांशिराठ्ठर आपके बीज बात करने जा रही हूँ हिर्देनात मंगेशकर के बारे में लता मंगेशकर जी के छोटे भाई हिर्देनात मंगेशकर जिन्होंने लता मंगेशकर जी को अंतिम विदाई दी मुखागनी थी अपनी बेटी के स्ताहत वह लड़ खड़ाते कदमों से चलती हुए नजर आए शिवाजी पार्थ में लता मंगेशकर जी को श्रधांजली दी गई और अपनी बेहन को उन्होंने इस दुनिया से विदा किया वो पल हर किसी को रोला रहा है वहीं सी बीस देखा जाए तो हिर्देनात मंगेशकर जी के स्ताहत लता मंगेशकर जी का रिस्ता कितना खास था वहीं हिर्देनात मंगेशकर जी इंडस्री में किस मुकाम को हासिल किये हैं आईए बताती हैं फिर्टनात मंगेशकर जी के बारे में कुछ अंसुनी बाते भरत की स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी को गुजरी हुई तीन दिन हो चके हैं लता मंगेशकर जी की निधन से जहाँ देशपर में शोग का माहौल देखने को मिल रहा है वहीं उनका पूरा ही परिवार इस वक्त काफी जादा गहरे सदमे में डूबा हुआ है हाल ही में पॉपुलर एक्ट्रेस पद्मिनी कोलापुरे ने बताया कि उनकी छोटी बेहन दिकर्स गाय का आशा भोसले अंदर से बुरी तरह से तूट चुकी है वहीं ऐसा ही हाल है उनकी दोनों ही बेहनों मीना मंगेशकर और उशा मंगेशकर का बात की जाए यहाँ पर उनकी भाई फिर्देनात मंगेशकर के बारे में फिर्देनात मंगेशकर जिन्होंने अपनी प्यारी बेहन लता मंगेशकर जी को श्रबे लता मंगेशकर जी का अंतिम संसकार किया अपने हातों से शिवाजी पार्क में लता मंगेशकर जी को रास्ट सम्मान देते हुए बेहत शांदार अंदाज में अंतिम विदाई दी हिर्देनात मंगेशकर ने लता मंगेशकर जी को मुखागनी दी और उस वक्त उनकी हालत काफी ज़ादा दर्दनाग थी अंतिम विदाई के दोरान अंदर से वह तूटे हुए नजराय चहरे पर मायूसी थी और वह हालत हर किसी को रूला रही है जानकरी के लिए आपको बता दे हिर्देनात मंगेशकर के बारे में लता मंगेशकर जी से उम्र में आठ साल छोटे थे हुए जानकरी के लिए आपको बता दे हिर्देनात मंगेशकर जी लता मंगेशकर जी से आठ साल छोटे हैं हिर्दिनाथ मंगेशकर जी आशा भोसले से भी चार साल छोटे हैं हिर्दिनाथ ने अपनी बड़ी बेहन लता और आशा के नक्षे कदम पर चलती हुए म्यूजिक इंडॉस्ट्री में ही अपना करियर बनाया है म्यूजिक और फिल्म इंडॉस्ट्री में वह बाला स्ताहिब की नाम से जाने साती है पताद्याब को एक म्यूजिक डारेक्टर के तौर पर उन्होंने अपनी खास और अलग पहचान बनाई है जहां एक तरफ लता मंगेशकर जी सिंगर की तौर पर मशूर हुई वहीं उनकी तीनों बहने भी काफी जादा टैलेंटिड है आशा भौसली की गायका से हम सभी वाकिफ है बात की जाए यहां पर हिरदेनाथ मंगेशकर जी की बारी में साल उन्हें सो बच्पन में मराठी फिल्म से अपनी करियर की शुरुआत की हिंदी भाषा की फिल्मों में उन्होंने बहुत ही कम काम किया है लेकिन मराठी सिनेमा में भे है अक्टिव है संगीत की दुनिया में उन्होंने योगदान दिया है भारत सरकार की दौरा उन्हें साल 2009 में पदम श्रीस से भी नवाजा कया था इसके अलावा आपको बताना चाहेंगे, साल 1990 में उन्हें नेशनल फिल्म आवोर्ड से सम्मानित किया गया जी हाँ, साल 1990 में लेकिन के लिए उन्हें सम्मानित किया गया था और उस वक्त रिपीट और इस तरह से फिर्देनात मंगेशकर जी ने अपनी बेहत अलग और खास बहचान बनाई म्यूजिक इंडस्ट्री में आपको बताना चाहेंगे फिर्देनात मंगेशकर जी के बच्चों के बारे में उनके परिवार की बारे में हिर्देनात मंगेशकर जी के बेटे हैं आधीनात, आधीनात को हाल ही में, रिपीट, हिर्देनात मंगेशकर जी के बच्चों के बारे में बात की जाए, तो हिर्देनात मंगेशकर जी के बेटे हैं आधीनात, वैसनात मंगेशकर, राधा मंगेश तीन बच्चों के पिता है हिर्देनात मंगेशकर जी जानकरी के लिए आपको बता दे हिर्देनात मंगेशकर जी की पत्नी है भारती मालवांकर मंगेशकर हिर्देनात जो अंदर से तूट चुके हैं अपनी बड़ी बहन लता जी की गुजर जानी के बार लता मंगेशकर जी लतामंगेशकर जी ने अपने भाई और बेहनों की परवरिश केलिए पृपूर्ट मे अईनगोंगेश किरां लतामंगेशकर जी की तरह भाई और पहने últimos काफे जान दान है इस रिपोर्ट में अब और तक में गया sz upgrades झाल झाल